Hello friends, welcome back to my channel. आज मैं आपको बताऊंगी कि आँखों के नीचे होने वाले डार्कनेस या कालेपन के Reason क्या है। आँखों के नीचे काला होना या गड्ढे होना बहुत आम बात है और इसका इलाज भी बहुत आसान है। तो चलिए देखते हैं अंडर आई डार्कनेस होने के कारण और उसके इलाज भी। पहला कारण है कम सोना। कम सोना या बैड स्लीपिंग साइकिल बहुत कॉमन Reason है अंडर आई डार्कनेस होने का। हमें कम से कम छः से आठ घंटे की नींद ज़रूरी होती है, पर आजकल के लाइफस्टाइल के वजह से हम अच्छे से सोते नहीं हैं और इससे हमें अंडर आई डार्कनेस और हेल्थ इश्यू होते हैं। दूसरा Reason है शरीर में खून की कमी होना। खून की कमी होने के Reason भी बहुत सारे हैं। आपको कोई बीमारी होना या आपके खान पान में सही पोषक ना होना, इससे भी हमें खून की कमी हो सकती है और इससे हमें अंडर आई डार्कनेस होती है। तीसरा कारण है टेंशन और टायर्डनेस। आजकल के लाइफस्टाइल के वजह से टेंशन और टायर्डनेस होना बहुत कॉमन है। वर्कलोड, स्टडीज़ और बहुत सारी चीज़ों के वजह से हमें टेंशन और टायर्डनेस होती है। इससे भी हमें अंडर आई डार्कनेस होने की प्रॉब्लम होती है। चौथा Reason है बहुत ज़्यादा फ़ोन का उपयोग करना। आजकल के लाइफस्टाइल के वजह से हम ज़्यादातर समय फ़ोन, लैपटॉप या टैबलेट में गुजार देते हैं। इससे हम हमारे आँखों को रेस्ट नहीं देते और इसका कारण से हमें अंडर आई डार्कनेस या आँखों के नीचे गड्ढा हो जाता है। फिफ्थ Reason है मेकअप। आँखों के नीचे की स्किन बहुत ज़्यादा सॉफ्ट और सेंसिटिव होती है। वहाँ बहुत ज़्यादा मेकअप या कोई भी प्रोडक्ट यूज़ करना आँखों के नीचे एलर्जिक रिएक्शन या आँखों के नीचे काला होना या गड्ढे होने का Reason हो सकता है। सिक्स्थ है कम पानी पीना। हमें कम से कम रोज़ दो से तीन लीटर पानी पीना चाहिए। इससे हमें कोई हेल्थ इशू भी नहीं होगी और हमारे आँखों के नीचे डार्कनेस भी नहीं होगी, इसलिए रोज़ पानी पीजिए। सेवन्थ Reason है बैड लाइफस्टाइल। बैड लाइफस्टाइल का मतलब कोई भी नशे का सेवन करना। नशे का सेवन हमारे हेल्थ पे बहुत ज़्यादा इफ़ेक्ट करता है। दारू, सिगरेट या ड्रग्स नहीं लेना चाहिए, इससे हमारे अंडर आई डार्कनेस भी हो जाते हैं। तो ये सभी थे reason behind under eye darkness. आपको मेरा वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ मेरे channel को सब्सक्राइब करना ना भूलिए। Thank you.